नमस्कार दोस्तों मैं विसे एक मिसला टीम सील सी केमिस्ट्य फेकल्टी आई पीसी आइसोमेजम हो गया जी योसी हो गई हाइड्रोकार्बन हो गया हैलोजन डिरिवेटिव एल्कॉल फिनॉल इथर के बाद कालिंकार्बन कर्भलयन अधान का ड ऩॉपीक है ऐल्ली हाइड कीटों इसको aपने स्टार्ट करते जा रहे हैं इसमें भी सेंट Oklahoma को थे हैं तो प्लोरल कहुआ होगा सी Cel 3 सी एच ओ पिसको क्या कहते है और ठीक है तो लोरëल में कितने लोरीन है यी ठीक ना तो इसका आंसर कौन सा होगा फिर्स्ट कॉमन नेम का विश्चन है ठीक नेक्सट कि आई पीसी नेम आफ प्लोर वही प्विश्चन है इसमें क्या पूछा है आई पीस नहीं तो इसमें नाम दे दिया सी सी एल सी एल सीह एचो हो नम्बरिंग कहां से करेंगे च्छो से को वन टू है तू कॉमा टू कॉमा टू ट्राइब क्लोरो मैं एधेनल एधेनल कौन सांसर है फॉर्थ ठीक है next IEPC name of the following structure 1 2 3, 4, 5 ठीक है ना तो इसका IEPC name क्या हो जाएगा 1 hydroxy 4 पी क्या लगा है methyl, 3 pentanone ठीक है 1 hydroxy, 4 methyl 3 pentanone ठीक है next चलते हैं question इसमें 2 compound दे रखे हैं acetone and acetaldehyde CS3 CO CS3 और दे रखा है acetaldehyde CS3 CHO यह दे रखा है acetone and acetaldehyde तो आईसोमर से same molecule of formula आईसोमर के लिए सबस्वर पहली condition क्या है same molecule of formula इसमें डेखे हो कितने carbon 123 इसमें carbon 12 तो यह आईसोमर होगा नहीं होगा तो आउसर क्या हो जाएगा not isomer इसमें जल्दिवाज ही नहीं करनी है next toluene का chromyl chloride benzyl dehyde toluene और इसकी reaction किस्ते CRO2 C2 hydrosis इसमें chromyl chromium complex बनता है याद रखना इसमें तो बन जाएगा सीधे CH इसमें एक complex बनता है जिसको कहते है chromium complex ठीक न यहीं ध्यान रखना इसमें और इस रेक्शन का नाम क्या होगा itard reaction ncrt में एक question है cs3 है यहाँ पे NO2 है और इसी की CRO2 Cl2 के साथ reaction ठीक ना क्या हो जाएगा NO2 वहीं से रहेगा और यह क्या जाएगा CH ठीक है next itard reaction है इसमें कौन सा intermediate क्या बनता है chromium complex ठीक क्राइग के इसमें एक चीज का दाता है इसक नाम है इसका नाम क्या है पृजलमivering एक चीज़ द्यान रखना question में जो जो चीज़े बोल रहा है उतनी चीज़े अगर ध्यान रखने हो तो भी हमारा काम हो रोजन मन्ट दूसरी बात कौन सा acid chloride यह reaction नहीं देता है अगर HCOCL HCOCL S2 PDBSO4 के साथ reaction करोगे तो यह reaction नहीं होगी यह reaction नहीं होगी क्योंकि HCOCL generally exist नहीं करता है ठीक है जो रोजन मन्ट ध्यान रखना HCOCL यह reaction नहीं देगा और कोई भी हो simple HCOCL निकल जाएगा क्या बन जाएगा ketone इस मेथट द्वारा नहीं बनता है इतनी चीज़ ध्यान रखो बस अगला कह रहा है बेंजल लिहाइट की सबक्रिया से नहीं बन सकता Clemenson यही गलत हो गया यही नहीं बनेगा इससे तो क्या बन जाएगा बेंजल लिहाइट कौन सी reaction है इतार्ड यह कौन सी reaction है अब नाम सब लोग इस reaction का नाम क्या है इतार्ड यह कौन सी है रोजन मुन याद आ रहा ना अभी रोजन मुन के बारें बात करी है और यह S2 PDBSO4 एक काम और करता है ट्रिपल बॉर्ण को किसमें चेंज करता है डबल बॉर्ण में कौन सी अलकीन सिस अभी बता रहें क्या है यह कौन सी रेक्षन है गाटर मान कोच इससे इवेंजल डिहाइड बन जाता है यह क्या है गाटर मान कोच ठीक है ना रेक्षन के नाम लिख दिये यह हो गया एक बात और देख लो रोजन मेंट के यह हो गया पहले आंसर इसका क्या होगया और यहां दिया हो S2PD BASO4 क्या बन जाएगा CS3 C double bond C H H CS2 COH ठीक है ना triple bond को किसमें चेंज किया है double bond में और acid chloride किसमें हो गया है ठीक next question calcium acetate को heat करना है calcium acetate पहले लिख लिख लेते हैं CS3 COO CAO CO CS3 कि इसको heat करना है क्या बन जाएगा AC2 रेक्शन के complete solution की बात करने हैं नेक्स्ट acetophenone is prepared from acetophenone रोजनमेंट से तो क्या बन रहा था भी याद रखो रोजनमेंट से क्या बना था LD हाइड सेंड मेर अपना CLC2 जो भी बना लग सेंड मेर रेक्शन रेक्शन एलकेन इससे बन सकता है फिडल क्राफ्ट एसीटो फिनोन यह ना बेंजीन CS3 CO CL AL CL 3 क्या बन जाएगा CO CS3 बनेगा ना एसीटो फिनोन किस्ते बनेगा प्रेडल कार्प्स तेख लो ठीक है नेक्स्ट चलते हैं गाटरमान कोच कौन सी है गाटरमान कोच क्या होगा गाटरमान कोच क्या होगा गाटरमान कोच क्या बन जाएगा ALCL 3 HCO PLUS ALCL 4 माइनस ठीक ना अब इसी किसके साथ रेक्षन बेंजीन के साथ क्या बन जाएगा सी डवल बॉंड ओ और यहां एच देख लो चीक है नेक्स्ट वन व्यूटी क्या करना है रिड़क्टी बोजन इसस तो सी एस त्री CS2 CH double bond CS2 O3 ZN H2O double bond काटो क्या लगा दो O CS3 CS2 CHO PLUS CS2O क्या बन गया प्रोपिनल लिहाइड और फॉर्मल लिहाइड नाम आते हैं इसलिए सब चीए द्यान रखना है नेक्स्ट अग्वेस्टन नमबर 12 अग्वेस्टन पर एसी टोन देता है इसको करोगे तो क्या जाएगा एल्डी हाइड और इसको करोगे तो क्या बनेगा CS3 CS2 CS3 कितने मोल दो मोल आंसर क्या हो गया सेकेंड ठीक है नेक्स्ट SC11 CH प्लस S2 CS2 11 CH OH CS3 CO और यहां क्या हो गया है H S2 निकल डिटक्शन CS3 CS2 और यहां क्या हो गया OH ठीक है next NACTS5 OH CS3 CS2 NH2 HNO2 CS3 CS2 NHH क्या जाएगा OH N double bond O ठीक है क्या बन गया है आपर CS3 CS2 OH और इसकी Oxidation कर दी CS3 CS CH क्कून सामसर है पॉर्थ है ठीक है क्वेश्चन और फॉर्ट है क्वेश्चन और क्वेश्चन क्या होती है नुक्लोफिलिक एडीशन CS3 COH प्लस और यह माइनस माइनस और यह प्लस CS3 CO हो यहां हाइडलेशिस नब यह तो भी करना है आपको ओ एनजी बियार एच CS3 ह एच प्लस ओफ माइनस CS3 CH CS3 OH और ऑक्सडेशन किया तो CS3 CO CS3 क्या बन गया है की टोन आंसर क्या हो गया है एक टोन फिप्टीद क्वेश्चन में आंसर क्या हो गया थार्ड ठीक है नेक्स्ट करा जलिये विच आप दो फॉल्विग ऑन हीटिंग विट एक को स्कूर्स प्रोड्यूस एस्टलिहाइड ठीक ना इसमें कोई नहीं है ठीक ना इसमें देखो सी एस थ्री सी एच सी एल सी एक को स्कूर्स कर दिया क्या आएगा और च्छ थ्री सी एच ओएच ओएच यहां से क्या कर दिया एस्टू ओ क्या बन गया सी एस थ्री सी एच ओट है ठीक यहां पर जो बना क्या बन गया क्यों में सी एच सी एस थ्री सी एस थ्री सी ओटू सी सी एस थ्री सी एस थ्री ओ ओ ओ एच डाइलूट एस्ट्वियो सो फूर ठीक ना फी नॉल बन गया और क्या बन जाएगा एसी दो इसकी में करना हो इस स्टेप की देखो एच प्लस दी जाओगी ओएच के पास ओएस टू प्लस टू निकल के यहां क्या गया प्लस माइगरेट कौन करेगा यह बाहर हो गया त्रीक ना अगर चाहो में कि जम तो कर सकते हूं कि नेक्स्ट कि ऑन डेक्शन यह है रिलक्टिव ओजोनिस्यस है ओ थ्री जेड़ें एच्टु ओ लगाया ओ 123456 ठीक है बोलो भई सही है क्या हो जाएगा इसका नाम सिक्स ओक्सो हेप्टे नल ग्यों सिक्स ओक्सो हेप्टे नल ठीक है नेक्स्ट आयडोफार्म पर इछ नहीं देता है कौन विच दस और गिव ऐडोफार्म टेस्ट पेंटेनोन शीयो सीयँ ग्रूप ये ग्रूप होगा ये ग्रूप हो या ये ग्रूप हो आईडोrolloस्ट तेस्ट देगा ठीक्क ना तो इसमें वन पेंटेनोन हैं वन पेंटेनोन है यह तो टू-पेंटेनोन है वन टू-बार्म हो सकता है और यह स्ट्रक्शिय गलत है यह वन पेंटेनोन क्या करोगे जबरस्ती का लिखा हुआ है एक दो तीन चार यह तो एल्डी हाइड हो गए एक दो तीन चार पांस तीक है ना यहां पे 12345 पेंटेनल कर दो सही ना पेंटे नल यह आंसर टू तो हो जाएगा टू पेंटेनोन इथेनोल करी लिएगा जाना ना प्रिए थी च ओएच एच तो यह इसे लिखा ही गलत है तो इसका क्या हो जाएगा पेंटेनल ठीक ना नेक्स्ट समझ के बात ना वाहाँ यह तो टू पेंटेनोन है नेक्स्ट नुक्लिफिलिक एडीशन नुक्लिफिलिक एडीशन इस इनवर्सली प्रपोर्शनल टू इस्टेरिक हेंड्रेंस आउं ओर इसे रेक्सन लिखो आप नना पूरी अगर जो ओर्डर बताए तो सबसे पहले कौन होगा है। अलपमेंटिक टू फिर अरॉमेंटिक किटौन तो देख लो कौन सबसे पहले फॉर्मेल डिःड फिर इस अल्डी है ति कीटोन सबसे पहले एलिफैटिक एल्डिहाइड फिर एरोमेटिक एल्डिहाइड फिर एलिफैटिक कीटोओन फिर एरोमेटिक कीटोओन थीक है बोलो नेक्स्ट काम करते हैं किस पर 21 पर ठीक है कि मेटा क्लोरो बेंजल नियाइड ठीक है यही है मेटा क्लोरो बेंजल नियाइड इसकी कर रहे हैं 50 परसेंट के साथ एक्संद यहां आलफा एड्यूजन क्या है एपसेंट है कौन से रेक्सन होगी कौन से रेक्सन होगी कहने जारों एक का एलकोहल बनेगा एक का सॉल्ट यह बन गया प्लस माइनस ठीक है बोलो होगी बात कि कर लोग ना अब यहां एक उपसर में और बेंजीन से और रिप्लेस कर सकते हो बेंजीन से और रिप्लेस कर सकते हो नहीं कर सकते हैं तो यहां ओएच नहीं हो आंसर कम सो जाएगा थार्ड टॉन्टीवन का अंसर क्या होगा थार्ड नेक्स्ट कि आर सी डवल बाउंड ओ आर डैस ठीक है ना सीन के साथ रेक्शन तो आर सी ओएच आर डैस और यहां क्या हो गया है है थीक है अब इसकी क्या कर रहें है कि क्या करेंगे तो यह आएगा तो हम इसकी रिड़क्शन कर देते हैं रिएक्शन किससे करोगे लाइस फॉर ठीक है लाइस पूर डाल दोगे तो यह क्या हो जाएगा आर सी आर डैस होगा है आपके ठीक है ना आर डैस सी ओएच और सी एस टू एन एस टू ठीक है ना नहां आर डैस कर लिए ना ठीक है यह आर डैस से तो आंसर कौन से हो जाएगा फर्स्ट बोरो सही है नेक्स्ट करेक्ड ट्राइड क्लोरो एस्टेल लीहाइड कैसी क्लोरो बेंजीन की सब्सकुर्प रखेग रखे देता है कि इस कौन से प्रॉसे जानते हो डीटी वरे देखो क्लोरो बेंजीन है ठीक है छो डोम लिया यालिया सी-च डर्वर बॉन्ड-ओ C L C L C L H H S 2 O Concentrate S 2 S O 4 यहां क्या हो गया C L C L C H C C L C L C L C L यही तो क्या है वहले लिख लो कि क्लोरोब एंजिन की क्लोरल के साथ Concentrate S 2 S O 4 की प्रिएंस में रेक्शन हो रही है ठीक ना नेक्स्ट आज और क्वेश्चन में कौन सा होगा C L C C L C L C आंसर कौन सा होगा पूर्थ बोलो चलें आगे 24 R C H C O की किसके साथ रेक्शन हाइड्राजीन यह तो पहले करो कट यह नहीं है ठीक है हाइड्राजीन के साथ रेक्शन होगी यह बन जाएगा कैसे बनेगा देखो र C double bond O H HYDRAGENE NH2 NH2 र-C-H और ओ-H-N-H-N-H-2 अब यहां से क्या कर दोगे? H2O तो र-C-H-1-N-N-H-2 यहां से OH और यहां से H अब देखो यहां से यहां तक की reaction तो क्या है? नुकलोफिलिक एडीशन और यह क्या हो रहा है? इलिमिनेशन हो रहा ना? तो यह कम्बाइन रियक्शन कौन सी होगी? मूल कोशन पहले लिख लिया एक चीज़ दिख रहा है एल्डिहाइड की टोन की अमोनिया उसके डेरिवेटिव के साथ जिते ही रियक्शन है एल्डिहाइड की टोन की अमोनिया उसके डेरिवेटिव के साथ जिते ही रियक्शन है वो नुकलोफिलिक एडीशन कॉमा इल्मिनेशन है पी-च रेंज इसमें फोर से 4.5 होता है और सब में वाटर निखलता है यह सब लाइन है पूछी गए कि कौन सा ऐसी रियक्शन इसमें वाटर माइगरेट करता है वो पूछा है और कौन सी रियक्शन है कई बर चाहें इसके साथ रियक्शन हो चाहें 2,4-DNP के साथ हो चाहें फैनल हैडराजीन के साथ हो हो चाहिए hydroxyamine के साथ हो सभी reaction क्या होगी नुकलो फिलिक एडिशन अकॉमा क्या है है कि तो में मूल कोष्चन पर आते हैं तो यह कौन सी रेक्षन होगी है नुक्रोंफ लीएडिशन कॉमा एलिमिनेशन आंसर क्या हो जाएगा फॉर चीक है कि बोलो भाई कौन सा है 24 का क्या हो गया फॉर नेक्स 25 c3 c1 o h and c6 h5 c2 c1 o h किसके दर अंतर क्या आता है यह आईड़ोफर्म टेस्ट देगा यह आईड़ोफर्म टेस्ट नहीं देगा आईड़ोफर्म टेस्ट से इसको और वेंडिक्स और उसना दोनों इसको ग्रूप आगे ना इसमें गुरूप नहीं है तो यह देगा यह नहीं देगा ठीक है टॉन्टिसेक्स नुक्रियोफिलिक एडीशन का ओडर के साथ और को सभी कहें तो सभी यहां की टोन है लेक्शन और उसमें अगर जो माइनस एम लगा होगा तो रियक्शन की रेट क्या हो जाएगी बढ़ जाएगी माइनस एम अगर एल्डिहाइड सभी अरोमेटिक एल्डिहाइड है तो माइनस एम डिरेक्टली प्रोपोस्टनल टू रेट आफ रियक्शन माइनस एम रियक्शन की रेट को क्या करेगा बढ़ाएगा नेक्स्ट फॉर्मेल्डिहाइड प्लस अमोनिया फॉर और यहाँ शिक्स यो गया शियस्टू शिक्स एन फॉर्डिहाइड न शियस्टू एन शियस्टू एन शियस्टू यह इसका इस्ट्रक्शर है इरोट्रोपीन किसमें यूज होता है मेडिसीन में कौन से यूरिनी इंफेक्शन यूरीन इंफेक्शन में इसका यूज करते हैं है अपने सिर्फ सूत्र पूछा है तो सूत्र कौन सा होगा यह हाँ इसी के साथ रेक्शन करते हैं तो क्या बनता है और दी एक्स एक बार प्यम्टी में भी पूछा है कि आर डी एक्स का इस्ट्रक्शर क्या होगा तो इसलिए बना दिया यह है आर डी एक्स आर्टी एक्स किसमें यूज होता है एक्सप्लोसिब में किसमें विज़ोता है एक्सप्लोसिब देख लो एन से नोटू है एन से नोटू है थीक है 27 होगया 28 करने के लिए सबसे में तॉन सा है टॉलेंज टोलन टैस्ट देता है की टोन टॉलन टैस्ट नहीं देता है हम फ्रक्टो जोगर की बात नहीं कर रहे हैं ठीक है ना एल्डिहाइड नॉर्मा एल्डिहाइड और किटोन है एल्डिहाइड टॉलेंट टेस्ट नहीं देता है ठीक है नेक्स्ट बेंजलिहाइड CS3CHO ठीक है इसके साथ रेक्शन करके क्या बनाएगा नुक्लियोफाइल CS2-CHO तो यह CS2-CHO इस पर अटैक करेगा अटैक करेगा पी हो जाएगा COH-CH2-CHO निकाल दिया CH-CH-CHO कौन सी रेक्शन होई एल्डोल है टीक है टॉंटिनाइं थर्टी है तो यह CS5-CHO विच अट फॉल्ली इस इनकरेक्ट ऑन ऑक्सिडेशन ठीक है है थी एच ओप अटैक्शन करो गए तो सिंपल किसमें जाए जाए एसिद में कोई बड़ी बात ने तो सही है इंकरेक्ट पुछा ना इट इज इतर बनाने में यह भी सही है अर्मेंटिकल लिएड यह और डेक्शन इल्फिनॉल नहीं रिड़क्शन के बाद इसके जब र सब्सक्राइब नेक्स्ट कि टोन एमघ्च यह है बाइं बाइं ओलिक्ट्टिर रिडग्शन क्या है बाइं मॉली किलर रिडग्शन कि सी एस थ्री कि सी ओ सी एस थ्री कि एम जी एच जी एस टुओ तो इसमें जो बनेगा इसकी पहले कर देते है मैंकि हम एमझी एरो यह प्लस टू प्लस टू ऐलेक्त्राइब यह सीएच त्री सी ओ माइनस फ्रिडिकल यह सी एस त्री कर दो फ्रिडिकल C O minus CS3 CS3 Fritical H plus OH minus CS3 C CS3 O 2 mol ले लो H और यह Fritical जुड जाएगा CS3 CS3 और यहां क्या जाएगा OH हो गया ना और यह क्या है पीना कोल क्या है पीना कोल ठीक है ना क्या होगे पीना कोल ठीक है नेक्स क्वेश्चन आते है 32 विचा दर जोट रिदूस फैलिंग स्लूशन फैलिंग स्लूशन क्यों जानता है यह एरोमैटिक अल्ठीहाइट फैलिंग टेस्ट देता है अलिफैटिक अल्डीहाइट अल्ठीक अल्डीहाइट नहीं देता है किटोन नहीं देता है प्रक्तोर देते हैं फॉर्मिक एसीड देता है यहां अभचाइट नहीं करता है ग्लुकोस करता है फॉर्मिक एसीड भी देगा, फ्रक्तोर भी देगा बैंजल लिहाईड, यह टेस्ट नहीं देते हैं ठीक है 32, नेक्स 33 इसकी भी तैयोरी रियान सुन लो York Nhu653 के साथ the reaction करता है जनली ऑल एल्ड़िहाइट जनली क्यों हम नहीं किया रहे हैं नहीं में ही ग्लुकोज का पेंटाइसिटेट है उसमें CHO फ्री नहीं है वह नहीं देता है इंसे आटी वास से पढ़ना बहुत है तो जनरली एल्डीहाइट देते हैं कौन से नहीं बाइमालुकुल चेप्टर में जाओगे तो एक लाइन लिखे होगी क्यों नहीं देता ड्यूट को चीश्णी कीट यह रेकशन देगा इसमें भी एक्सेप्शन कौन है Ц23 sevenR какие- BER मेथे हए साथ क्रिया छीप है जनरी सभी अल्डी हैड देंगे कौन सा नहीं देगा वह ग्लुकोज का पंटाइस्टेर देख लेना एक बार को की टोन में कंगा यह नहीं देंगा यह ना देनें के पीछे सिर्फ और सिर्फ एक ही कारण होगा कौन सा इस्टेरिक इस्टेरिक इंडेन्स ठीक है next question pure anxiety bath which of the following compound containing carbolyl group will give colored crystalline compound with 2,4-DNP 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 phenylhydrazine LDH ketone 2,4-DNP phenylhydrazine बनाती है और यह LDH ketone की characteristic reaction ठीक है एलो किस्टलाइन solidus से बनता था तो यह नहीं यह यस यह नहीं यह नहीं मतलब लडिहाइड ketone होता होता हुई आंसर होता होता हूँ आंसर कौन सा होगा second ठीक है ना 2,4-DNP वाली reaction next LDH को प्राथमी के अल्कोहल में है LDH से प्राथमी के अल्कोहल CS3CHO प्रिदक्सावला कोई है इसमें वो तो नहीं है तो वो उल्फ किसनर क्लेमेंशन यह लाए लेज़ पोर देख लो CS3 CS2 OH ठीक है सही है next कौन सा कहनी जारो कहनी जारो रेक्शन कौन देगा कहनी जारो कौन देता है जिसमें अल्फा इड्रुजन क्या होता है absent होता है कौन सा है परस्ट और क्या होता है हेक्स हेक्स हेक्जामेथिल टेट्राइमीन अभी बात कहीं था ना हेक्सट ग्थाएक्स प्लस एनस थी सी एजटू शिक्स एन फॉर हेक्स अमेथिलीन टेट्राइमीन इसका यूरीन इंफेक्शन यूजी होता है यूरीन इंफेक्शन ठीक है एंटिसेप्टिक है नेक्स्ट और युक्ली और रेक्टिविटी जैसे से इस्टेरिक इंडेंस बढ़ेगा रेक्टिविटी क्या होगी कम होगी सबसे अधिक एल्ड हाइट फस्ट नंबर कीटों कीटों फिर थार्ड यह सेकेंड नंबर पर फिर यह थार्ड नंबर पर मतलब आंसर कौन से हो जाएगा पास्ट है ठीक है थर्टी नाइन कि यह रियेक्शन जो देए रख्ञे हैं देखो कौन से रियेक्शन कौन सें है एक अल्ड हाइले डेर रखा जिसमें आलफाइडिए अपसेंट हैं स displays के साथ reaction कर रहा है एक एल्कोहल बना रहा है दूसरा क्या बना रहा है सॉल्ट में बिन पॉन पर ऐसा किस न किसमें हो था है कैने जारी किससने कने कौन देती जिस समें ऑ우 फफन किसमें इसमें इसमें प्रजेन इसमें प्रेजंट इसमें एकम अशन एक मुद्धाई ठीक है न, 39 का आंसर क्या दिया, 3rd, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, यहां CS3, CH, CS3, CHO, क्योंकि यहां पर dilute NOH होना चाहिए, यह compound, यह ध्यान रखना, आंसर तो इसमें अब हो ही जाएगा 3rd, लेकिन यह, एल्डोल, एल्डोल, एंड कैनिजारो, बोथ रियक्शन देता है, यहां से सुनगा, ठीक है न, यह दिपेंडिंग करेगा, डाइलूट कंसंटेट यहां पर क्या है, यहां पर, question होना चाहिए, डाइलूट, यह ध्यान रखना, इसमें तो बेस्ट आंसर 3rd चाला होने के बावजूद भी एक कैनिजारो, रियक्शन देता है, बात समझ गए, तो इसमें आंसर दे दिया 3rd, लेकिन यह भी हो सकता है, फॉर्स्ट प्राइटी उसकी है, मोर देन वन होता है, तो आंसर दोनों चले, ठीक है, नेक्स्ट, कौन साा आइडोफॉण पर इचंड नहीं देता है, कौन सा आइडोफॉण रियक्शन नहीं देगा, एसिटोफिनोन, CS3COO, बेंजीन, यह ग्रूप आ गया, यह आइडोफॉण पर इचंड देगा, इथेनल, CS3COH, यह आइडोफॉण टेस्ट देगा, बेंजोफिनोन, इ यह नहीं देगा एथेनॉल दे देगा तो कौन सा नहीं देगा आंसर कौन सा होगा थार्ड ठीक है तो नेक्स्ट आगे आपका 41 41 क्वेस्टन क्या है हैं सी एस ठीएचो ठीक हैं तो डालूट तो सी एसट्री अ कोई बेसले लिया यहां क्यों गया सी एस्टू इसकी रियेक्शन किसके साथ होगी सी ऑच इस पहर कर दिया माइनस और यह प्लस कैस तो सी एस थ्री C O minus H C S 2 C H O H plus C S 3 C H O H C S 2 C H O ठीक है न यह हो गया तो यह कौन सी रेक्षन है लडोल है कौन सी रेक्षन है एलडो कौन सी था 41 ठीक है नेक्स्ट एसीटोन एस्टोन फिनोन 42 42 है एसीटोन है वह वहले जो एक्सेप्षन बताएं और एसीटो फिनोन यह है एक बात ध्यान सुनों एनेच एसो 3 के साथ जो रेक्षन देता है वह कौन देता है कौन देता है एलडिहाइड बिलको सही एलडिहाइड देता है और किटोन में किटोन में मेथिल किटोन ठीक है लेकिन एक मेथिल किटोन होने के बवजूद भी ये रेक्शन नहीं देता है क्योंकि है स्टेरिक हिंडेंस क्या होगे अधेग हुए ठीक है next चले आगे तो आंसर क्या हो जाएगा NH03 43 Acetone की क्लोरोफॉर्म के साथ लिख लो यह है एसी टोन और यह है क्लोरोफॉर्म एच प्लस CCL3 माइनस यह माइनस और यह प्लस CS3 COH CS3 CCL3 इसको कहते हैं इसका नाम है क्लोरी टोन और इसको किसमें यूज करते हैं इसका जो यूज है वह हिपनोटिक सम्मोहन हिपनो हिपनोटिक सम्मोहन की दवा में इसका प्रियोग करते हैं निद्राकारी दवा होते हैं किसी को अपने बस में करने के लिए इसका प्रियूग करते हैं तो प्रियोकिशन की रेक्शन की रेट इसकर इंदेंस पहले अलिफैटिक सबचरीक थिर नहीं तरफ दो तरफ है C, फिर D, कौन सा हो गया आंसर, A, B, C, D कहां पर आ है, A, B, C, D, आंसर क्या हो गया, 3rd, 45, देख रूपान प्रण में, सांदार कॉस्चन है यह, इससे यह बनाना है, C, U, किसमे गया है, C, D, जहां से देखो, इन दोनों काम होता है, इसका काम होता है, और, इसका काम होता है, C, U, किसमे चेंज करना, C, D, लेकिन यहां लगाया है, O, H, अगर यह हम डाल देते हैं, तो यहां, O, H, H2 हट के क्या आजाता, C, आजाता ना, तो कोई बेस वाला रिएजेंट डालना पड़ेगा, तो इसमें आंसर कौन सा होगा, फरस्ट, बताएं बात दुबारा, जिसमान लो, यह है, सिंपल, C, O, और यहां, O, H, और यहां, इसको चेंज करने के लिए, यह जही में दो बार पूछा गया क्वेश्चन, एक बार इस टाइप में, एक बार उस टाइप में, तो इसमें कहा जाएंगा, बेस्ट कौन सा हो होगा, NH2, NH2, OH-, मतलब, उल, किस्टनर प्रेटक्शन, तो 45 का अंसर क्या हो जाएगा, फरस्ट, नेक्स्ट, 46, विटीक रिएक्शन, विटीक रिएक्शन क्या होता है, विट एन अल्डिहाइड, PS3, P double bond CS2, प्लस, P double bond O, प्लस, रुग जब पहले, कोई भी एल्डिहाइड ले लेते हैं, रुग जब, एल्डिहाइड ले ले लिए, CS3, CHO, प्लस, PS3, P double bond CS2, ले लिए, यहाँ से क्या निकलेगा, PS3, PO, यह बन गया, CS3, CS double bond CS2, प्लस, PS3, P double bond O, क्या बना, एल्कीन, और एल्कीन को ही क्या कहते हैं, ओलीफीन, एल्कीन को क्या कहते हैं, ओलीफीन, ठीक है, next question, 47, 47 की बात करें, क्या रहा है, साइनोहाइड्रीन, टु विच और फॉल्विंग फॉर्म, लैक्टिक एसिड, साइनोहाइड्रीन, टु विच, निमिकित में किसका, साइनोहाइड्रीन, लैक्टिक अम देगा, CS3, CO, H, CN के साथ, reaction करें, सब के साथ, करकर के देखोगे, ठीक है, CS3, यह क्या हो गया, माइनस और यह, इसमें यह है कि लैक्टिक एसिड का आपको, फॉर्मूला पता हो, तो काम हो जाएगा, OH, HCN, हाइड्रुसिस कर दिया, ठीक ना, यह, आंसर हो गया, ठीक ना, लैक्टिक एसिड किस्ते बनेगा, next, sodium-wide sulfite, नहीं बनाता है, एलिफैटिक एल्डिहाइड बनाएगा, ठीक ना, एल्डिहाइड जनली बनाएंगे, कीटोन में, मेथिल-कीटोन, exception, यह वाला फिर बता रहे हैं, यह exception है, यह मेथिल-कीटोन होने के बावजूद भी reaction नहीं देगा, तो नहीं बनाता है, तो यह ही है, due to hysteric endence, ठीक है, next, C double bond O, H, C double bond O, H, OH minus गया, minus और यह, plus, H, C, O minus, OH, C double bond O, H, ठीक है, यह इधर, ठीक है, OH हो गया, C double bond O, OH, यह हो गया, अब यह, minus और यह, plus, यहान से hydride ion transfer, यह तो ऐसे रहेगा, hydride ion, ठीक हो गया, C double bond O, OH, C, O minus, H, H, C double bond O, O minus, CH2, OH, ठीक है, बन गया, ठीक है, ठीक है, देख लो, H minus H plus transfer हो रहा है, next, आ, युनिकित में किसके साथ, aldehyde, ketone, योगात्म कर्फ करिया देते हैं, अब, aldehyde, ketone है, hydra gene के साथ, reaction होगी, तो नाविक्स नहीं, योग, nucleophilic addition, और साथ में क्या होगा, elimination, तो इसमें भी addition तो होई रहा है, phenylhydra gene, nucleophilic addition, comma, elimination, addition होई रहा है, elimination, semi-carbogyde, nucleophilic addition, comma, elimination, इसमें भी होगा, semi-carbogyde के साथ क्या बनाएगा, semi-carbogyde, hydrogen cyanide, तो कीवल क्या होगा, nucleophilic addition, which of the following lehyde and ketone gives only addition, only addition, reaction with, तो आंसर कर जाएगा, hydrogen cyanide, नहीं तो इसके साथ nucleophilic addition, comma, elimination, addition इसमें भी होगा, इसमें nucleophilic addition, comma, elimination, nucleophilic addition, comma, elimination, SNCN के साथ के वल कौन से होगा, nucleophilic addition, ठीक है, only nucleophilic addition, लिखे न, question लिखे लिए अब पहले, सही है, बात समझे लो, इसके साथ कौन से reaction होगी, nucleophilic addition, comma, elimination, इसके साथ reaction होगी, nucleophilic addition, फिर आगे, H2 निकलेगा न, तो क्या हो जाएगा, elimination, nucleophilic addition, comma, elimination, ठीक है, लेकिन इसके साथ के वल क्या हो जाएगा, nucleophilic addition, नहीं तो चारों answer, addition तो सब में हो रहा है, तो only addition, elimination की बात ना करें, तो कौन सा answer होगा, 4, next, benzyl lehyde acetone can distinguish, 51 number, benzyl lehyde and acetone, हां, तो tollen, tollen, aromatic और eliphatic जोन लिएट के साथ reaction करता है, और ketone के साथ, नहीं करेंगा, तो answer कौन सा होगा, और benzyl, filling solution की जो बात है, वो aromatic LD हैट के साथ भी नहीं करेंगा, ketone के साथ भी नहीं करेंगा, ठीक न, next, 52, सरवाधिक क्रियासील है, नाभिक्स नहीं, यूग के साथ सरवाधिक क्रियासील, तो eliphatic LD हैट, फिर aromatic LD हैट, फिर eliphatic ketone, फिर aromatic ketone, कई बार ये बात बोल चुके, सबसे पहले, ये आते भी हैं, कई बार ये, माइनस हैं, हमने एक बार वाल आ गया, इसमें सिंपल दो, सबसे तेज कौन होगा, एलिफैटिक LD है, ठीक है, next, कौन से रिक्सन है, उल्फ किसनर रिडक्शन, क्या है, उल्फ किसनर रिडक्शन, तो CO किसमें चेंज कर देगा, CS2, तो उनसांसर है, ठीक है, एक में बात देखना, इसमें अगर ऐसे देदेना, तब मामला बच्चे गलत कर सकते हैं, और यहां आगे बेस देदे, हाँ, तो भी क्या बनेगा, यही बनेगा, पीच का स्टेप देदिया, इसके साथ रिक्शन करा दिया, और आगे बेस देदिया, C2S5, ONA, इसे कुछ ऐसे रिख दिया, C2S5, ONA, बेस डाल दिया, तो भी और नुक्लियर फ्री के डिशन, उल्फ किस्टर का आधा पार्ट इदर दे दिया, और तुमसे बीच वाले पार्ट पूछ लिया, मतलब इदर का, N2H4, N2H4, N2H2, इसकी रिक्शन करा दिया, और कराने के ब CO किस में ले जाता है, CH2, उल्फ किसनर, CO किस में ले जाएगा, ये भी किस में ले जाएगा, CS2, रोजन मंड, CHO सही है, CN, स्टिफन रिदक्शन, ठीक है, एच एच रिद्यूस किया है, फिर उसकी हाइड्यूसिस, LDH, तो कौन सा आंसर हागा, सेकेंड, ठीक है, नेक्स्ट question, S2PD, 55 number question, S2PD, क्या हो जाएगा, H, और यहाँ क्या हो गया, OH, तो कौन सा आंसर होगा, 3rd, 55 क्या हो जाएगा, 3rd, 56, CS3, C double bond OH, SCN, कर चुके अभी, माइनस, प्लस, CS3, COH, H, CN, क्या है, इसकी हाइड्यूसिस कर दो, इसकी हाइड्यूसिस, कम्प्लीट ही लेके चलो, CS3, COH, H, CO, OH, कौन सा होगा, आंसर, 3rd, 56 का, 3rd, 57, यह भी कुश्चन आया हुआ है, अब देखो, यह एल्डोल है, है न, तो जैसे लिया, यह, C double bond OH लिया, और दूसरे वाले का क्या ले लोगे, एस्टू अपना काम, पानी निकालना है, यह तो है, यह, S2O, बोलो, सही है, ठीक न, एक का O लिया, दूसरे का, S2, 57, 58, यहां से S2O निकाल दी है, पहला काम तो, N, CH3, अब इसकी reduction करेंगे, क्या करेंगे, L, I, L, H4 के दोरा reduction, reduction करेंगे तो H, और H, N, H, CH3, इसी को उल्टा करके लिखा है, इसी को क्या कर दिया है, ऐसे उल्टा करके लिख दिया है, टीक है, बोलो, अगला, नेक्स्ट, 59, एक्टिवेटिंग और डी एक्टिवेटिंग ग्रॉप, कहां ले जाओगे, एक्टिवेटिंग के, यह एक्टिवेटिंग के, यह एक्टिवेटिक लाइन कुष्टन है, NO2, यहां क्या हो गया, BR, SNHCR, B की जाएपर क्या हो जाएगा, CS3, यहां BR, और यहां क्या हो गया, NH2, NO2, SCL, CS3, BR, N2, प्लस, CL, माइनस, S2O, S3PO2, यह निकल गया, क्या बन गया, CS3, BR, क्योंनों 4, क्योंनों 4 क्या करोगे, यही बन जाएगा, CO, क्योंनों 4, Alkyl Group, CO, H, और यहां क्या होगे, BR, आंसर यहीं सेकेंड ही होगा, बोलो, next, अब करोगे, तो यहां बनाएगा, CS3, CH, OH, CS3, यह क्योंनों है, रोजनमंड, CS3, CO, H, यह भी क्योंनों है, CS3, इसमें भी क्योंनों नहीं होगा, क्योंनों किसमें होगा, इसमें, CS3, CS2, CH, OH, CS3, यह क्या हो जाएगा, क्या है, ठीक न, next, तो आंसर कौन सा होगा, इसमें, यह होगा, next, 61, इसमें कौन आइड़ीचार के साथ, आइड़ो फॉर्म नहीं देता है, तो जिसमें बता है न, CS3, CO ग्रूप हो, वो देगा, यह देगा, यह CS3, CO ग्रूप इसमें भी है, यह भी देगा, डाइएथिल की टोन, C2H5, CO, C2H5, डाइएथिल की टोन, यह नहीं देगा, 61 का अंसर क्या होगा, ठार, 62, यह देगा, अंधी बात की दियत्यक्सले, नूक्ली एडीशन, कौन सी होगी, LD ceux के साथ, कौन सी होती है, कार्भोनिन कंपॉंड, करेक्टिस्ट्र रिक्सlexe, नूक्लीओ लिदिशन. ठीक है, और यह कौन सी शोगी, नुक्लोफिलिक एडीशन ठीक है नेक्स्ट ग्रिगनाड इसी टोन के साथ CS3 CO CS3 किसके साथ प्लस और यह माइनस माइनस और यह प्लस क्या बन जाएगा क्या बन जाएगा थ्री डिग्री अलकॉहल किसके साथ तर्स यहीं बन जाएगा आप लोग यह कुश्चन करते वक्त इसमें देखो फिर इर्द गिद उसके के द्यान दो जो अपने डेली लाइफ बनाएंगे तो उससे भी आपको को इदर दर देखना है पढ़ना है बटा इंस एटी ठीक ना बच्चे कुछ कंफीज हों के न्टी में दो चार क्वेस्चन तो एक ही दो क्वेस्चन होगा वह देखा जाए तो के डेली लाइफ का से बड़े-बड़े स्टक्चर है तो कोई जादे परसान होने की जरूत नहीं है तो आराम से चीज़ों को रिवाइज करो पढ़ो क्लास नोट सहीं है कॉपी हो कर रहा है उसमें सब चीज़ें लिख रखें आपने उसको एक बार रिवाइज कर लो यह तो क्वेस्चन है अ क्या हो गया आर सी ओ एच कौन सा है यह है कौन सी रोजनमंट कौन सा नहीं देगा एच सी यो सी एल रोजनमंट रिटेक्शन नहीं देगा ठीक है बोलो भाई 65 एल्डिहाइड निकलोविक रण्दुक्र सरबादी क्रिया सी ले कई बार आ चुका क्वेस्ट्र नहीं आए अप एलिएटिक एल्ल्डिहाइड अरोमेटिक एडिएल्डिहाइड के टोन में और क्या है एल्डोल है कैनी जारो है कलेमेंशन उल्टिस्नर रिटार है गाटर कि इसका इंतजारता है मैकेजियम की बीच की कोश्चित की बात हो गए क्या जायो रिएक्षन कि आलफा अद्रियुजन क्या होगा एपसेंट है फास्ट प्रोटॉन का एक्सचेंज श्लो एच प्लस का ट्रांसपर इसलिए इसको क्या कहते हैं एच माइनस एच प्लस ट्रांस पर यह क्या हो गया स्लो चार नमर में पूछा होगा क्वेश्चन है और कई बार यह लगवग हिंदुस्तान में ऐसा को एक्जाम नहीं हो जिसमें क्वेश्चन ना पूछा कुल बात बिठाइए हैं फास्ट सिस्टेप पूछ ले तो क्या होगा प्रोटॉन का एक्सचेंज और इसके बारे में जो भी बात पूछ लें नेक्स्ट हाँ यह भी कई बार आया है दो बार कोश्चन आगए एक बार यह जेट करके यहां पूछा हुआ है तो कौन सा कर्वनिन सर्म पर सबसे तेज हैं तो सबसे तेज कौन होगा सी यल अच्छा लिविंग ग्रूप है आर सबको लास्ट में माइट सला जाता है नेक्स्ट है कि सीच फाइब सी एच चो सी ओएच और यहां क्या हो गया ओएच ठीक है अब यह माइनस और यह प्लस क्या है एगा है एच यह क्या हो गया है सी सिक्स फाइफ सी एच ओ माइनस सी इसने दिया तो यह डबल बाॉंड ओ आप यहां से क्या हो गया है एच फाइफ सी एच ओ एच सी डवल बाउंड ओ ओ माइनस यहां क्या जोड़ जाएगा एने प्लस किसके बेस्ट को यह से हुआ बेस डाल दो वही चीज़ है कि एक एप्लिकेशन की बात है यह थोड़ी से देख लो चले आगे पॉस्ट कर लिए अपना देख लिए दो मिनिट का काम है कि एसी टोन चोटा सो क्वेश्चन है यादा रहा है डी टू ओ डी माइनस करते थे सभी एच रिप्लेस होके क्या लग जाएगा क्या लग जाएगा डी यह क्या हो गया है सिदी थरी सी ओं सीडी तो याद आ रहा है यह करते थे याद करो सी डेवल बॉण ओ कि को अधोई माइनस दिटु ओ एक्सिस में इस धी माइनस दी टु ओ लॉन्टर्व में की चाईंगे डि लिटे नुग दि आ सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब की बीच में जो कार्वन होगा वही एक्टेव मिथाइलीन है वही स्ट्रॉंग होगा तो देख लो कौन सा है फ्री हेक्जिन नहीं है तू फॉर हेक्जिन डाय ओन देखो एक दो तीन चार पांच छे वन टू थ्री फॉर तो यह है ना यह से दिखाएट होगा कौन सांसर होगा सेकेंड टू फाइफ नहीं टू फॉर दो स्यो ग्रूप के बीच में कोई कार्वन को पास है तो स्ट्रॉं माइनस आइफेक्ट बीच में कार्वन को पास है इसे दिखाएटोजन हो गया ठीक नेक्स्ट कहने जारो आईटी का सांदार कोश्चिन जब बेंजल डियाइड होती है तो यादगोर करो एक का अलकोहल बनाते हो एक का सॉल्ट बनाते हो कहने जारो हम यहीं करते हो देखो इसका अलकोहल बनाया तो इसका क्या बनाओगे सॉल्ट इसका अलकोहल इसका सॉल्ट जब इसका सॉल्ट है तो इसका क्या हो जाएगा अलकोहल और इसका अलकोहल इसका सॉल्ट इसका सॉल्ट यह अलकोहल तो यह सॉल्ट यह सॉल्ट है तो यह क्या हो जाएगा अलकोहल और ये क्या हो जाएगा? Salt. ऐसे कोई जो रही नहीं. ये Salt तो ये Alcohol. ऐसे देख लो. ठीक है न? तो देखो. Alcohol, Acid बना दिया है. H प्लस दिया है. फिर Acid, फिर Alcohol. H प्लस इसमें डालोगे तो क्या जाएगा? Acid. इसमें H प्लस डालोगे तो क्या जाएगा? Acid. तो Alcohol, Acid. इसके सामने Acid, Alcohol. आंसर क्या हो गया? Force. सीधा काम. ये तो मैं की जम करोगे, बहुत बड़े पड़े जाएगे. देख लो. एक का Alcohol बनाया है. एक का Salt. फिर H प्लस बात में. अगला stepन है, H प्लस. यहाँ पे OH माइनस. एक का Alcohol, एक का Salt. यहाँ और Salt H प्लस जाएगा, तो Acid. Acid के आगे? Alcohol. फिर यह Salt. ठीक है, OH माइनस कर दोगे न? यहाँ कर देना. नेक्स चले हैं. कर दो है, POQ की Hydrosis. ठीक है. इसकी पहले Hydrosis कर देते हैं. तो CS2 Double Bond C, OH और यहाँ क्या हो गया? CS3. टॉटमराइज कर दिए तो यह हो गया? CS3, CO, CS3. एक चीज़ यह बन गई. इसकी Hydrosis की है. तो CS3, C, Double Bond, और यहाँ क्या हो गया? OH. टॉटमराइज हो गया. तो CS3, C, Double Bond, OH. LDH. इसको डिस्टिंग, एक कीटोन हो गया. और यह LDH हो गया. दोनों को डिस्टिंग्स करने के इसमें क्या मिला होगे? Felling Solution. क्या डालोगे? Felling Solution. ठीक है? Next. कुछ रोभ भी एक्षन. P, H, C, Triple Bond, C, CS3. H, G, प्लस टू. डाइलूट H204. तो P, H, सही है? C, O, H, Double Bond, C, H, CS3. टॉटमराइज क्या हो गया? P, H, C, O, CS2, CS3. कौन सा अंसर है? First. सही है? आंसर कौन सा हो गया? First. ठीक है? Next. वही बाग. अब देखो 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 अब लेंग्वेज तो कही हो चेंज कर सकते हैं. आमने कई बार कहा कि आप से सीधे नुक्लिफिली के डीसर रेक्षन का ओडर पूछ ले. या फिर यह भी कह सकता है कि आपको क्या कह दे? CS3-MG-BR के साथ रेक्षन कर लो. CS3-MG-CL के साथ रेक्षन कर लो. NH-SO3 के साथ और बता दो. या फिर HCN के साथ और बता दो. NH-CO3 के साथ अलिफैटिक कीटोन, मिथिल कीटोन वाला कोसाइड में करनेते हुए. तो सब की बात हो ये. इसमें करें, ग्रिगनाड अवकर्मक के स साथ रेक्षन. तो सबसे पहले कौन होगा? अलिफैटिक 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 नहीं है. फिर कीटोन फ़र्स्ट, फिर एरोमैटिक कीटोन. तो 74 का आंसर क्या हो जाएगा? देख लो. किसमें है? बोलो बेटा, कर लोगे? आपको काम इसी पर, आप पेपर देखो तो आपको पता चलेगा. दस साल के पेपर देखो कैसे आ रहे हैं कोश्चन. यह आए वे कोश्चन कई बार. इस टाइप से स्थे मजी बार दो तिन बार कोश्चन आया हुए. हाँ, अब यहाँ पर कमपॉंड कुछ और होंगे. तो हमने इसलिए तो बोल रहे हैं, अलिफेटिक एल्डिहाइड और, अलिफेटिक की टोन, हो सकता है. सभी अलिफेटिक एल्डिहाइड दे दिया. बेंजीन, CHO, CHO दे दिया. उस पर एक पर NO2 लगा दिया, एक पर CS3. तो माइनस M, रियक से हो सकते हैं. ठीक है, NCIT उठाया है, लिहाइड, कीटोन, कार्बॉक्स लिक एक यूज भी पढ़ लिया. वैसे अपनों कोश्चन दिया, क्लोरीटोन हो रहा है, यूज हो रहा है, बच्चों को, यह सब चीजों से कनेक करें NCIT को. थोड़ा तुम्हें भी थोड़ा सा प्र नेक्स्क्क्स्टन, साइक्लोहग्जीन, ओन ओजोनिसिस, ठीक है, साइक्लोहग्जीन, ओन ओन देख लो, परे में पर चले आते हैं, साइक्लोहग्जीन है, ठीक है, O3ZNH2O, डेवल बांट तोड़ा क्या लगा दिया, O, लगा दिया, अब यह है, C-H-O, इसको ऐसे लिख दो चाहें, यह, C-O-H, C-O-H, अब यहाँ से एसरी खैड़ेन उठाओ, आगे देर रखा है, बेस न, अटेक्ट इस पर करा दो, तो एक, दो, तीन, चार, कितने की मनी, पांच की, बन गी, बाई, वन, टू, थी, फोर, और एक प्लस माइनस पाइब, बन गी, जस्ट वगल में क्या है, C-H-O, और यहाँ क्या हो गया, O-, ही तो होगा, अब क्या करोगे, H+, यह हो गया, O-H, C-H-O, करोगे, माइनस, H2-O, यहीं से निकालोगे, H2-O, ठीक है, देखो, मेन बूल पर आ जाओ, क्या आपना बन रहा है, C-H-O, कौन से आंसर में, पर्स्ट, ही तो है, हो गया, अरे यह जान रहा हो न, कोई भी हो, इज़ा देखो, कुछ और ले ले रहे है, इसमान लोगे ले लिए, हमने, देखो इदर, सब पोच करो, यह ले लिए, तो इसमें, यह हुआ, C-Double-O, H, C-Double-O, H, यहां से सरी खाटेन, उठाओगे, इस पर, एक, दो, तीन, और प्लस माइनस, कितने लिए मन जाएगी, चार, O-C-O, H+, क्या हो जाएगा, O-C-O, कुछ भी दे सकता न, वो, लेकिन हद यही रहेगी, उसकी, यह भी हो सकता, बोलो, तो अपने तो यह कुश्चन करी दिया, कौन से लिए, आंसर पांच वाली है, वो बता दिया न, उसके इसाब से आपको काम करना है, ठीक है बटा, तो 75 कुश्चन आपने किया, कोई ऐसा लफड़ा ओला एक-दो में था, तो अपने कर दिया, हलके फुल के जिसे O-H माइनस कहीं चूटा था, एक कुश्चन वो कर दिया, उसमें सब वो ही बता दिया, हमने, तो आराम से 75 कुश्चन किया, और अपना प्रियास करते हैं, और NTA क्या कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, तो उस हिसाब से बहुत अपना उस हिसाब से सब सेट करेंगे सिस्टम को, ठीक है न, अब CLC आपके साथ है, आराम से आप पढ़ाई करो, आप यह नहीं कि यह तोड़ा सा इस टाइप क्वेश्चन हो जाएं, उस सब आप तक पहुंच आप उसको ध्यान से कोसिस करो कि आप उसके साथ जुड़ पाओ, जुड़ो बिटा साथ, साथ अपने जुड़ेंगे, हर चीजें आपको समाईतों के मिल जाएंगे, ठीक है न, कोई दिक्कत नहीं, अपना आराम से खुसाल रहो, खुसाल होके पढ़ो, समझ गे, को भसो, पढ़ो, दो इतीन काम करो इसमें, रूम बंद, खाओ, सो और पढ़ो, इसके लाओ कोई कारकरम नहीं करना है, बाहर कहीं जी करोना ही है, जानते ही है, तो इन तीन मूल कामों को लेकर चलते रहो, हौसला कॉंफिडेंस बनाया रखो, हमने पहले भी कहा था, यह सब इस साल का सब माइंड गेम है, जो निकल गया, तो काम उसका सेट हो जाएगा, अबरेज बच्चे से बहुत अच्छा कर सकते हो, मौका मिला है, तुम्हाले टाइम कमी रहती है, टाइम आप पकड़ लिए, समझे ना, तो इसका फायदा उठाइए, धन्यवाद,